Hey guys, I'm SAKSHI GOSWAMI, welcome back to आपका अपना चैनल Banking Aspirant Channel। कैसे हो आप सब? गाइस, आप लोग का हमेशा रहता है मैम आप बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हो, रीजनिंग अच्छे से करा रहे हो, डीआई अच्छे से करा रहे हो, हम लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। प्लीज़ मैम अर्थमेटिक के टॉपिक करा दो, आप जैसा भी डीआई बता रहे हो हम लोग को डीआई कंटिन्यू रखो, डीआई हम लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ रही है। तो गाइज मैं आप लोगों के लिए आज एक टॉपिक लेके आई हूँ, वो है square roots कैसे आप लोगों को लर्न करने हैं, Cube Root कैसे लर्न करने हैं, जिससे आप लोगों का जो सिंप्लीफिकेशन है, अप्रॉक्सीमेशन है, उसमें इस, इसका बहुत बड़ा रोल होता है, वो आप लोगों का आराम से हो जाए। कैसे आप लोगों को दिमाग में ही चीज़ें याद रह, रह जाएं और आप लोगों को पेन पेपर यूज़ करने की ज़रूरत भी नहीं पड़े, आज हम इस पे बात करने वाले हैं। गाइज मैंने अपनी to do list start की है, उस to do list में मैं आप लोगों को डेली मॉर्निंग में बोल रही हूँ कि स्क्वायर लर्न करने हैं, cube लर्न करने हैं आप लोगों ने। तो लर्न तो आप लोगों ने करने हैं, लेकिन इसका square roots Cube Roots निकालने का क्या फॉर्मूला होता है, कैसे दिमाग में आप लोग याद करके रख सकते हो कि आप लोगों का एग्जाम में जब आए तो आप, जो बच्चों को पेन पेपर लेके सॉल्व करने में टाइम लग रहा है वो आप लोगों को टाइम ना लगे और आप लोग फटाफट दिमाग से ही कर ले जाओ। तो आज का ये वीडियो इसी के रिगार्डिंग होने वाला है। वीडियो को पूरा देखना है आप लोगों ने। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो देखने के बाद वीडियो अच्छा लगे तो आपको लाइक और शेयर कर देना है। स्टार्ट करते हैं आज का गाइस वीडियो। हम बात करने वाले हैं पहले square roots. Square roots आपके चाहे कितनी भी बड़ी डिजिट के आए, आप लोगों के कैसे आराम से निकल जाएंगे। दो मेथड है गाइस, एक मेथड मैं आपको करके बताऊंगी, दूसरा मेथड मैं आपको जो करके बताऊंगी तो बताऊंगी कि ये आप लोग अपने दिमाग में ही कर सकते हो, इवन आप लोगों को पेन पेपर यूज़ करने की नीड भी नहीं होगी। तो स्टार्ट करते हैं। मैंने लिख रखा है कुछ, क्या, क्योंकि वन से लेके टेन तक के आई थिंक मैं बोलूँगी कि स्क्वायर सबको लर्न होते हैं, क्योंकि हम लोगों ने अपने स्कूल लाइफ में भी पढ़े होते हैं गाइस। ये नहीं है कि इसको आपको अभी ही पढ़ना है, राइट। तो वन का स्क्वायर वन, टू का square four, three square nine, four square sixteen, five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, सो ऑन, सारे आप देख सकते हैं। इसको लिखने का मेन मोटिव क्या है मेरा, अब यहाँ लिखा है कुछ कि वन और नाइन और वन, टू एट फोर, इसका मतलब है गाइस कि वन का स्क्वायर एंड हो रहा है आपका वन से, सिमिलरली नाइन का स्क्वायर भी आपका जो एंड हो रहा है वो हो रहा है वन से। तो वन और नाइन का जो एंड होगा, कहीं पे भी आपका लास्ट में वन और नाइन अगर आपको दिखेगा तो आपका जो एंड हो रहा होगा वो वन से हो रहा होगा। वन से जिसका एंड दिखेगा उसका जो आपका स्क्वायर और ये बनेगा वो वन और नाइन बनेगा, राइट। जैसे टू का एंड हो रहा है और एट वाले स्क्वायर का एंड हो रहा है फोर से, देखो टू का फोर से है, एट का भी फोर से है। पूरा समझने के लिए आराम से देखो वीडियो को, मैं आराम से एक एक करके बताने वाली हूँ आप लोगों को, राइट। थ्री का देखेंगे, सेवन का देखेंगे, थ्री का आपका एंड हो रहा है नाइन से, सेवन का एंड हो रहा है आपका नाइन से, राइट। फोर का देखिए, सिक्स का देखिए, फोर का एंड हो रहा है सिक्स से, सिक्स का एंड हो रहा है सिक्स से। तो दो दो हमारी डिजिट है। अब आप लोग ऐसे भी कर सकते हो इसको कि ऊपर से सेकंड, नीचे से सेकंड, ऊपर से थर्ड, नीचे से थर्ड, ठीक है। आप ऐसे भी कर सकते हो, आराम से आप लोगों को चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है।
लेकिन गाइस फाइव एक ऐसा मैं बोलूँगी एक्सेप्शनल केस होता है कि फाइव का हमेशा फाइव से एंड होता है, फाइव का हमेशा फाइव से एंड होता है। इसको भी हम लोग बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। अब मैं एक एग्जाम्पल की फॉर्म में आप लोगों को करके दिखाती हूँ कि मान लीजिए आप लोगों के पास आ गया क्वेश्चन एग्जाम में क्या कि आपको बताना है सेवन थ्री नाइन सिक्स किसका स्क्वायर होता है गाइस। अब आप लोग भी इस समय जब देख रहे हो वीडियो तो थोड़ा दिमाग चलाओगे और लगाओगे आइडिया कि किसका होता है। उससे अच्छा है कि इस तरीके से करो, इसके भी दो मेथड बताऊंगी, बहुत अच्छे मेथड है, समझो। आप लोगों को क्या करना है, पीछे से दो डिजिट पे ऐसे अलग कर देना है और आगे आपकी दो लिखी हो तीन लिखी हो उन्हें अलग कर देना है, राइट। फिर देखना है जो लास्ट डिजिट है, ये जो लास्ट है ये सिक्स, मैंने बोला था सिक्स आपका सिक्स का किस किस से एंड हो रहा था, जिसका सिक्स में एंड हो रहा था वो थे फोर और सिक्स। इसका मतलब कि या तो लास्ट वाली डिजिट जो होगी वो फोर होगी या सिक्स। अभी नहीं समझ में आया ना क्या होगा गाइस, टू डिजिट में होगा इसका, जो भी जिस इसका ये जिसका स्क्वायर है उसका टू डिजिट में होगा। अभी जो लास्ट वाली डिजिट होगी या तो उसका एंड फोर से हो रहा होगा या सिक्स से हो रहा होगा, तो या तो यहाँ आपका फोर आ जाएगा या सिक्स आ जाएगा। अभी मैं यहाँ नहीं लिखूंगी क्योंकि अभी हमारा पता नहीं है कि कौन सा आएगा। इसकी बात हो गई खत्म। अब देखेंगे आप लोग सेवेंटी थ्री, गाइस सेवेंटी थ्री जो आपका आ रहा है, आप यहाँ देखो क्या कि सेवेंटी थ्री किस किस के स्क्वायर के बीच में आ रहा है। तो आपको क्या देखने मिला कि एट के स्क्वायर के बीच में आ रहा है और नाइन के स्क्वायर के बीच में आ रहा है, सिक्सटी फोर और एटी वन के बीच में आ रहा है गाइस, सिक्सटी फोर और एटी वन के बीच में आपका सेवेंटी थ्री आ रहा है, समझ गए। तो अब ये था आपका एट का स्क्वायर, ये था आपका नाइन का स्क्वायर। तो हमेशा हम लोग छोटी डिजिट लेते हैं, तो ये वाली आपकी यहाँ पर फिक्स हो गई, या तो 84 का स्क्वायर होगा या 86 का स्क्वायर होगा। अब पता कैसे लगाएं कि किसका स्क्वायर है, इन दोनों डिजिट्स का जिनके बीच में ये वाली डिजिट आ रही है, इन दोनों डिजिट का आप लोगों ने करना है मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई करा के आपको देखने मिल गया सेवेंटी टू, एट नाइन जा सेवेंटी टू। अब जो डिजिट आपको यहाँ दे रखी है यहाँ पे आप उसे लिखो और देखो क्या ये इस वाली डिजिट से बड़ी है। तो गाइज आपको बड़ी दिख गई, इसका मतलब बड़ी दिखी तो इन दोनों में से जो बड़ी डिजिट होगी वो आपकी यहाँ आ जाएगी और आपको पता चल जाएगा क्या कि ये है आपका 86 का स्क्वायर। समझ गए। अब मान लो ये डिजिट आपकी छोटी होती तो आपका 84 हो जाता, मतलब यहाँ 4 हो जाता। और इन केस अगर आपकी बराबर आ गई दोनों, मान लीजिए ये दोनों आपके बराबर आ गई, ये वाला मल्टीप्लाई भी और जो आपको पूछा है, तो हम लोग हमेशा बड़े वाले को, ग्रेटर वाले को ही यहाँ पर रखेंगे और आपका आंसर हो जाएगा। आई थिंक ये बहुत इजी मेथड था, समझ में आ गया होगा। ये आपको लगेगा फिलहाल टफ कि लंबा है, प्रैक्टिस करने की नीड है गाइस, हो जाएगा। लेकिन इससे जो दूसरा है वो बहुत छोटू सा है, बहुत सिंपल सा है, समझते हैं। उसको समझने से पहले जरा हम एक्सेप्शनल केस जो है हमारा, इस पर बात कर लेते हैं। ये क्या है गाइस कि फाइव, अब मैं आपसे पूछूं फाइव का स्क्वायर, सबको पता है ट्वेंटी फाइव। मैं पूछ लूँ फिफ्टीन का स्क्वायर, सबको पता है आप में से टू ट्वेंटी फाइव। मैं मान लीजिए पूछ लूँ ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर, ये भी आपको पता है कहीं ना कहीं कि सिक्स ट्वेंटी फाइव। लेकिन जैसे ही थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव पे बढ़ती जाऊंगी आप लोग का दिमाग चकराएगा।
उससे अच्छा है कि इसका स्क्वायर जो अगर जिसकी डिजिट, जो भी डिजिट आपको दिया है उसका एंड अगर फाइव से हो रहा है, फाइव डिजिट आ रही है लास्ट वाली, कैसे निकालते हैं इसका स्क्वायर? इसका स्क्वायर निकालने के लिए आपने क्या करना है, ये जो फाइव है इसको स्क्वायर लिख दो अलग से ट्वेंटी फाइव, और जो ये थ्री है इससे एक डिजिट आगे कौन सी होती है, फोर होती है गाइस। थ्री से एक डिजिट बड़ी कौन सी होती है, फोर होती है। इनका करा दो मल्टीप्लाई, थ्री का और फोर का करा दो मल्टीप्लाई, मतलब हो जाएगा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व, मतलब आपका थर्टी फाइव का स्क्वायर क्या हो गया, one two two five. Same मान लीजिए मैंने पूछ लिया फोर्टी फाइव का स्क्वायर, सेम पूछ लिया आप लोगों से फोर्टी फाइव का स्क्वायर, सेम फाइव का स्क्वायर आपका ट्वेंटी फाइव लिख दो आराम से, फोर से एक आगे क्या हुई फाइव, और इन दोनों का कर दो मल्टीप्लाई, फोर फाइव जा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, राइट। फिफ्टी फाइव का निकाल लो ऐसे, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फाइव से एक डिजिट आगे सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी। तो आप लोग समझ गए कि फाइव जिसके एंड में हो रहा है उसका तो बहुत ईजी है। तो जब इजी है ना तो मैं इसी डिजिट को एक बार फिर से एग्जाम्पल फॉर्म में ले लेती हूँ दूसरा मेथड समझाने के लिए। ये था आपका फर्स्ट मेथड। अब हम बात कर लेते हैं सेकंड मेथड क्या रहता है। अब हम बात कर लेते हैं सेकंड मेथड। गाइस सेम बता देती हूँ जिससे आप लोगों को इजीली पता चलेगा। अब जैसा कि हमने देखा था ये दो और ये दो में मैं कन्वर्ट करूंगी, इसका आपको पता है क्या कि या तो फोर में होगा या सिक्स में होगा, राइट, जैसे अभी मैंने यहाँ पे बताया। ये वाला आपसे अगर मैं बात करूं किसके बीच में आ रहा था, एट और नाइन के। अगर इस पूरे की बात कर लें गाइस तो एट्टी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, सिक्स फोर डबल जीरो और नाइन्टी के स्क्वायर के बीच में कहीं ना कहीं आएगा ये। एट्टी के स्क्वायर और नाइन्टी के स्क्वायर के बीच में कहीं ना कहीं डिजिट आएगी, सिक्सटी फोर हंड्रेड और एट्टी वन हंड्रेड के बीच में। अब इन दोनों के बीच के कहीं ना कहीं एट्टी फाइव का स्क्वायर भी तो होगा, और एट्टी फाइव मतलब मैंने फाइव वाली डिजिट का स्क्वायर निकालना आपको समझाया, फाइव का स्क्वायर आपका ट्वेंटी फाइव और एट से एक डिजिट बड़ी क्या नाइन, इनका मल्टीप्लाई नाइन एट जा सेवेंटी टू। तो गाइज अब ये बता दो कि ये बड़ा है ना, ये सेवन टू टू फाइव से तो बड़ी है डिजिट और सिक्स में एंड होनी चाहिए। समझ गए कि एटी सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा ये सेवन थ्री नाइन सिक्स। हो गया इजी, पता चल गया एटी सिक्स का स्क्वायर हो गया। कितने इजी तरीके से पता चल गया, क्यों? क्योंकि एट का और नाइन का स्क्वायर आपको पता है, एटी फाइव का बीच वाले का निकाल सकते हो, या तो एटी फोर का होगा या एटी सिक्स का होगा, ये क्लियर हो गया। जैसे ही आपने एटी फाइव निकाला आपको पता चल गया कि एटी सिक्स का हो गया। आई थिंक आप लोगों को आराम से समझ में आ गया होगा फाइव का भी निकालने का, सिंगल तरीके से, इस तरीके से भी और सेकंड मेथड से भी। इस वाले मेथड के लिए मैं आप लोगों को बोल रही थी कि आप लोगों को पेन पेपर यूज करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए बढ़ते हैं Cube Root के साइड कि Cube Root आप लोगों ने कैसे करना है। Cube Root निकालना तो गाइज उससे भी ज़्यादा सिंपल है, यकीन मानो। कैसे? क्योंकि सब आपको वन से लेके नाइन तक अगर क्यूब्स की लर्न है कि वन का वन, टू का cube एट, थ्री का cube ट्वेंटी सेवन, बहुत ईजी है। क्यों?
वन का एंड होगा वन से, टू छोड़ देते हैं, थ्री छोड़ देते हैं, फोर का एंड गाइस फोर से, फाइव का एंड फाइव से, सिक्स का एंड सिक्स से, सेवन छोड़ दो, एट छोड़ दो, नाइन का एंड नाइन से। समझ रहे हो? मान लो कोई डिजिट आपकी लास्ट में नाइन है तो आपको ये पता चल जाएगा कि उसका जो हमारा cube भी होगा वो नाइन से ही हो रहा होगा। अब टू का जो एट, टू का देखेंगे आप एट से हो रहा है और एट का टू से एंड हो रहा है, तो यहाँ पर आप मैंने लिखा है क्या कि अगर टू आया है तो एट से एंड होगा, एट आएगा तो टू से एंड होगा, राइट। सेम थ्री का सेवन से, सेवन का थ्री से, देखो थ्री सेवन सेवन थ्री। अब एग्जाम्पल के फॉर्म में यहाँ पर अब मैंने लिख रखा है, इसको करके देखते हैं जरा, फर्स्ट वाला उठाते हैं कैसे होगा ये वाला, बहुत ईजी है समझो। पहले हम लोग टू डिजिट अलग कर रहे थे, अब हम लोग थ्री डिजिट अलग करेंगे। अब टू डिजिट अलग करना है और थ्री डिजिट अलग करने के बाद से मुझे पता चल गया क्या कि ये टू है गाइस। अब टू का मैंने बताया किससे एंड होने वाला है आपका, एट से एंड होने वाला है, तो ये तो पता चल गया कि एट होगा, राइट। ये तो मुझे पता चल गया कि एट होगा। गाइज यहाँ पर ये टू नहीं आके फोर आएगा, ये वाली छोटी सी मिस्टेक है, फोर होगा यहाँ, नहीं तो ये बनेगा नहीं किसी का। ये है आपका फोर, राइट। अब ये फोर वाला, ये देखो कि फोर है, क्योंकि एक एग्जाम्पल मैंने आपका इसका ले रखा है तो एक नॉर्मल वाले का समझाना भी बनता है, वरना आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि दोनों एग्जाम्पल इसी वाले के ले लिए, एक इसका और एक नॉर्मल वाले का। अब ये है आपका फोर, फोर वाला आपका एंड किससे होगा गाइस, फोर से होगा, देखो मैंने बताया था, ठीक है। अब फोर हो गया, अब ये वाला देख लो, ये वाली किस किस के बीच में आ रही है डिजिट, किस किस के बीच में आ रही है, फाइव वाले के बीच में आ रही है गाइस, फाइव का cube और सिक्स के cube के बीच में, और जो छोटी डिजिट होती है उसे ले लेते हैं, इसका मतलब क्या कि फिफ्टी फोर का आपका cube होगा ये वाली डिजिट, समझ गए। सेकंड वाले की बात कर लेते हैं, two five double zero four seven. अब ये है सेवन आपका, सेवन वाला किससे एंड होने वाला है, मैंने बताया था सेवन वाले का अगर एंड हो रहा है तो उसका क्या होगा, थ्री होगा, हो गया थ्री, तीन डिजिट अलग करनी थी, तीन आगे की अलग करनी थी। अब ये देखिए कि टू फिफ्टी और ये टू फिफ्टी किस किस के बीच में आ रहा है, सिक्स के cube के बीच में आया गाइस और सेवन के cube के बीच में बीच में आया। छोटी वाली डिजिट को ले लेते हैं, सिक्सटी थ्री आपका हो जाएगा, तो इसका मतलब सिक्सटी थ्री का आपका cube हो जाएगा ये। आई थिंक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि Cube roots कैसे निकालने हैं, square roots कैसे निकालने हैं। फिर भी अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप लोग मुझसे आराम से भेजिएगा, आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं। इवन आप लोग मुझसे टेलीग्राम पर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, टेलीग्राम पर आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो गाइस, कहीं भी आप लोग मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। और इससे ईजी तरीका और कोई नहीं बताएगा, इसे अच्छे से देखो, सीखो और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you for watching this video. ऐसी हेल्पफुल वीडियो के साथ मैं नेक्स्ट टाइम आपसे फिर से मिलने वाली हूँ। Thank you for watching this video guys.